नमस्कार दोस्तों, मैं राजिका अग्रवाल आपकी साइंस टीचर एक बार फिर स्वागत करती हूँ आपका इस क्लास में। हम पढ़ रहे थे मेटल तथा नॉन मेटल यानी कि धातु तथा अधातुओं के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे। आपका जो है ये सीईटी का एक टॉपिक है, एक चैप्टर है धातु तथा अधातु। दो क्लासेस हम इसकी ले चुके हैं, आज इसकी थर्ड क्लास है जिसमें अपन पढ़ने वाले हैं धातुओं का निष्कर्षण तथा उनका परिष्करण। निष्कर्षण किस तरीके से जो है धातुओं का किया जाता है, उनका परिष्करण किस तरीके से किया जाता है, ये हम पढ़ेंगे आज की क्लास में। और जो है क्वेश्चन आपके किस तरीके से यहाँ से बनेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। जैसे दो लास्ट क्लासेस में मैंने आपको बताया था आपके उन टॉपिक से क्वेश्चन किस तरीके से बनकर आते हैं एग्जाम में, किस तरीके की पॉसिबिलिटीज़ है एग्जाम में क्वेश्चंस बनने की, वो मैं आपको बता चुकी हूँ। इससे जो है क्वेश्चंस कैसे बनेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी, कैसे क्वेश्चन आए हैं वो भी बताया जाएगा। ठीक है भाई, तो जल्दी से जो है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, साथ के साथ जो है सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल CET Mission Gyan को और जुड़ जाइए भारत की सबसे बड़ी शिक्षा क्रांति के साथ। चलिए एक बार देख लेते हैं लास्ट क्लास के अंदर हमने क्या पढ़ा था। तो जो धातु है उनके रासायनिक गुणों के बारे में पढ़ा था कि भाई धातु जैसे वायु से अभिक्रिया करती है, जल से अभिक्रिया करती है, अम्लों के साथ अभिक्रिया करती है और जो है अपना लवण विलयन उसके साथ अभिक्रिया करती है और प्रोडक्ट बनाती है। तो देखो, जब कोई भी धातु है, कोई भी मेटल है, वो किसके साथ, वायु के साथ अभिक्रिया करती है, तो वायु में क्या प्रेजेंट है अपनी, ऑक्सीजन। तो जब ऑक्सीजन के साथ वो अभिक्रिया करती है तो धातु ऑक्साइड बनाती है। ठीक है भाई, सीधी सी बात है, ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया होगी तो ऑक्साइड ही बनेगा। तो जैसे कोई भी धातु आपने ले ली, जैसे कॉपर ले लिया, मैग्नीशियम ले लिया, तो इन्होंने क्या बनाया, इनकी उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में दहन करके जो है अपना धातु ऑक्साइड का निर्माण किया। ठीक है, इसके बाद हमने देखा था जल के साथ अभिक्रिया, उसको जो है हमने कैटेगरीज में डिवाइड करते हुए पढ़ा था। जो धातुएं गर्म जल के साथ अभिक्रिया करती है वो कौन सी है अपनी, मैग्नीशियम। कौन सी है, गर्म पानी से नहा के मजा आ गया, तो मैग्नीशियम जो है गर्म पानी के साथ अभिक्रिया करेगी। ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कौन कौन सी धातुएं करती है अपनी, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ये अपनी करती है ठंडे पानी के साथ अभिक्रिया। ठंडे पानी के से नहा के कांपते हैं, तो ये आपको याद रखना था। उसके बाद जो है भाप के साथ अभिक्रिया कौन कौन सी धातुएं करती है, तो भाप के साथ अभिक्रिया में आपको याद रखना था अल्फांजो। तो एल्यूमिनियम, आयरन और जिंक जो है वो कैसे अभिक्रिया करती है, भाप के साथ अभिक्रिया करती है। उसके बाद देखा कि कुछ एक धातुएं ऐसी होती है जो जल के साथ अभिक्रिया ही नहीं करती, तो जो धातुएं जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है वो कौन-कौन सी है? तो याद कीजिए सोना चांदी कॉपी करके जल से नहीं लड़ते हैं। तो अपनी कौन-कौन सी हो गई? सोना हो गया, चांदी हो गया, कॉपर हो गया और लेड हो गया। ठीक है भाई, तो ये क्या है अपनी जो जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती। उसके बाद आपको बताया था कि जो कैल्शियम और मैग्नीशियम है जल के साथ अभिक्रिया करके क्या है, तैरने लगती है। किसकी वजह से? हाइड्रोजन के जो बुलबुले हैं वो बनते हैं, उसकी वजह से ये अभिक्रिया करके जल से और ये तैरने लगती है। ये हमने पढ़ा है जल के साथ अभिक्रिया में। उसके बाद एक आध पॉइंट हमने देखे थे कि उभयधर्मी ऑक्साइड किसे कहा जाता है। तो ऐसे धातु के ऑक्साइड जो कि अम्ल के साथ भी अभिक्रिया करते हैं, क्षार के साथ भी अभिक्रिया करते हैं, उन्हें अपन कहते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड। ठीक है भाई, जिसमें क्या क्या एग्जाम्पल हमने देखा, जिंक ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और बेरिलियम ऑक्साइड जो है आपके क्या है, ऐसे धातु ऑक्साइड है जो अम्ल के साथ भी अभिक्रिया करेंगे और क्षार के साथ भी अभिक्रिया करेंगे। ठीक है भाई, उसके बाद हमने क्या देखा कि जब भी कोई धातु अम्ल के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस देती है, हाइड्रोजन गैस देती है। अब इसमें हमने एक एग्जाम्पल ये देखा था कि कुछ जो धातुएं होती है किसके साथ अभिक्रिया नहीं करती, तो अपना जो नाइट्रिक एसिड है एच एन ओ थ्री उसके साथ अभिक्रिया नहीं करती, क्योंकि एच एन ओ थ्री क्या है, एक प्रबल ऑक्सीकारक है। तो जो हाइड्रोजन बनेगी उसका क्या कर देगा, वो ऑक्सीकरण कर देगा और खुद क्या है उसके किसी भी अपरूप में जो है क्या हो जाता है, अपचयित हो जाता है। इसीलिए एच एन ओ थ्री के साथ जो धातुएं हैं कुछ वो अभिक्रिया नहीं करती। इसके बाद हमने देखा था जो लास्ट हम पढ़े थे उसमें ये था कि किसी भी धातु का जब उस धातु विलयन के साथ या फिर लवण विलयन के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो अधिक क्रियाशील धातु क्या है, कम क्रियाशील धातु को विस्थापित कर देती है। ठीक है, जैसे कॉपर सल्फेट के विलयन में अपन ने आयरन डाल दिया, अब आयरन जो है वो क्या है, अपनी अधिक क्रियाशील धातु है, उसने उस विलयन में से, उस सॉल्यूशन में से जो Cu था, कॉपर था, उसको क्या कर दिया, विस्थापित कर दिया और उसकी जगह आके बैठ गया। तो Fe क्या है, अधिक क्रियाशील, तो उसने कॉपर का विस्थापन कर दिया। तो ये हुई अपनी धातुओं की लवण विलयन के साथ अभिक्रिया। अब जब अपन देख ही रहे थे कि जैसे आयरन है अधिक क्रियाशील है, कॉपर को विस्थापित कर रहा है, तो अभिक्रिया का शील, जो अभिक्रियाशीलता का क्रम है वो अपन को याद होना चाहिए। तो आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसमें सबसे पहले अपन यही देखेंगे कि अभिक्रियाशीलता का क्रम क्या है। मैंने आपको बताया था केदारनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है। देखिए ये सक्रियता श्रेणी क्या होती है? सक्रियता श्रेणी वह सूची है जिसमें धातुओं की क्रियाशीलता को अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। तो जैसे जैसे अपन ऊपर से नीचे आते हैं तो ऊपर तो कैसी धातुएं हैं? अधिक अभिक्रियाशील, और नीचे कैसी धातुएं हैं? कम क्रियाशील धातुएं हैं। अब जब अपन नीचे से ऊपर जाएंगे तो नीचे कम क्रियाशील धातुएं और ऊपर कैसी धातुएं हैं? अधिक क्रियाशील धातुएं हैं। ये देखिए, ये अपनी है ये टेबल किसकी, तो ये है सक्रियता श्रेणी, ठीक है। इस तरीके से आप इसको देखिए, जो ये ऊपर की धातुएं हैं ये कैसी है, तो ऊपर वाली धातुएं जो है सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील है, बीच वाली मध्यम अभिक्रियाशील है, और जो अपनी सबसे नीचे है वो सबसे कम क्रियाशील धातुएं हैं। इसके लिए क्या ट्रिक है आपकी, केदारनाथ का माली, केदारनाथ का माली आलू ज़रा फीके पकाता है। केदारनाथ का माली आलू ज़रा फीके पकाता है। क्या है? केदारनाथ का माली आलू ज़रा फीके पकाता है। अब इसमें कहाँ कहाँ तक आपकी कौन सी धातुएं आ गई, तो इसमें सबसे अधिक क्रियाशील धातुएं और मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं आपकी आ गई। जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आओगे तो इनकी अभिक्रियाशीलता जो है क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, ठीक है। तो केदार से क्या बनाना है आपको, के यानी कि पोटेशियम, नाथ से क्या बनाना है, सोडियम, का से क्या बनाना है, कैल्शियम, माली से क्या बनाना है, मैग्नीशियम, आलू से एल एल्यूमिनियम, जरा से जिंक जेड एन, फीके से एफ ई आयरन, ठीक है भाई। आगे देखिए, पकाता है यानी कि पीबी लेड, और है से क्या है अपना हाइड्रोजन। इस सक्रियता श्रेणी के अंदर ये हाइड्रोजन जो है इसको भी स्थान दिया गया है। तो ये सारी क्या हो गई अपनी अधिक क्रियाशील धातुएं हो गई, और ये जो है ये जिंक आयरन ये क्या है अपनी मध्यम क्रियाशील धातुएं हैं। अब जो हाइड्रोजन के नीचे आएगी वो कौन सी है, वो अपनी है सबसे कम क्रियाशील धातुएं। तो देखो इसकी ट्रिक क्या याद रखनी है, कौन होगा, कौन होगा आगे आगे आएगा, ठीक है, कौन होगा आगे आएगा। तो कौन से क्या बनाना है, कॉपर बनाना है, एच जी यानी कि होगा आगे यानी कि अपना सोना औरम, ठीक है, कौन होगा आगे आएगा, इधर अपना सोना है एयू, कौन होगा आगे आएगा।
देखिए कौन होगा आगे आएगा, ये क्या है, अपनी सबसे कम क्रियाशील धातुएं है। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि किसी विलयन में, जैसे कॉपर सल्फेट का जो विलयन है उसमें अगर अपन ने आयरन डाल दिया तो क्या आयरन उस कॉपर सल्फेट विलयन को विस्थापित कर देगा? तो बिल्कुल कर देगा, क्योंकि देखो आयरन जो है ऊपर आ रहा है, Fe इधर, तो ये तो अधिक अभिक्रियाशील है, कॉपर इधर आ रहा है तो ये कम क्रियाशील है, तो आयरन जो है आराम से कॉपर को विस्थापित कर देगा। ठीक है भाई, अगर आपको इस तरीके से कोई भी रिएक्शन दे दी जाए विस्थापन अभिक्रिया की और आपसे पूछ लिया जाए कि भाई ये जो है अभिक्रिया सही है या नहीं, या फिर ये कौन सी धातु जो है इस विलयन में से इसको विस्थापित, इस धातु को जो है वो विस्थापित कर देगी, इस तरीके का क्वेश्चन आपका एग्जाम में बनता है। और एक बार आया भी हुआ है ये वाला क्वेश्चन आपका एग्जाम में, किस तरीके से आया हुआ है, एक रिएक्शन दी थी और चार जो है नीचे धातुओं के नाम दे दिए थे और जो है उस विलयन में से पूछा था कि ये जो विलयन दिया गया है इसमें से निम्न ऑप्शन में से कौन सी धातु जो है विलयन में उपस्थित धातु को विस्थापित करेगी। तो इस तरीके से जो है उसमें पूछा गया था और उसका आंसर अपन को इस अभिक्रियाशीलता के क्रम से जो है वो दे देने था। ठीक है भाई, आ गया समझ में। इस तरीके से जो है विस्थापन अभिक्रिया को अपन कर लेंगे। चलिए अब आगे अपन देखते हैं खनिज तथा अयस्कों के बारे में। अब भाई खनिज क्या होते हैं, अयस्क क्या होते हैं। देखो अपनी जो पृथ्वी है उसके अंदर प्राकृतिक रूप से जो है बहुत सारी कुछ ऐसी धातुएं पाई जाती है। क्या है, प्रकृति में जो प्राकृतिक रूप से ये जो पाए जाते हैं उसको अपन कहते हैं खनिज। ठीक है, अब इन खनिजों के अंदर कोई ना कोई पर्टिकुलर एक ऐसी धातु होती है कि उसमें उसकी मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। उस खनिज के अंदर कोई धातु ऐसी होगी जो कि क्या है, उसकी मात्रा उस खनिज के अंदर सबसे ज़्यादा होगी, तो उससे अपन कहते हैं अयस्क। ठीक है भाई, अब आप कहेंगे कि ये जो धातुएं है क्या सभी एक ही तरीके से पाई जाती है, क्या भाई सभी एक ही तरीके से अभिक्रिया करती है, इन सभी का रूप जो है एक ही तरीके का होता है? तो नहीं बच्चा लोग, देखो सभी धातुओं में से कुछ धातुएं ऐसी होती है जो कि मुक्त अवस्था में पाई जाती है और कुछ धातुएं ऐसी होती है जो संयुक्त अवस्था में पाई जाती है। तो देखिए जैसे अपन ने अभी सक्रियता श्रेणी पढ़ी थी उसमें नीचे की धातुएं देखी थी, जैसे हो गया सोना, चांदी, कॉपर, ये क्या है अपनी कम क्रियाशील धातुएं हैं। तो जैसे कोई पर्सन है ज़्यादा एक्टिव ही नहीं है तो वो क्या है, अकेला पड़ा रहेगा, मुक्त पड़ा रहेगा। ठीक है, अब वहीं पे कुछ लोग हैं जो बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं तो इसके साथ भी दोस्ती कर ली, उसके साथ भी दोस्ती कर ली, तो क्या है ये किस अवस्था में पाए जाते हैं, ये संयुक्त अवस्था में पाए जाते हैं।
जो दो पेयर होता है वो क्या होता है आपको पता है कि दो लोग दो लोग जो होते हैं एक साथ इकट्ठे, वो ज़्यादा क्या होते हैं, वो ज़्यादा अभिक्रियाशील होते हैं बजाय जो सिंगल लोनली पर्सन पड़ा है उसकी जगह, ठीक है। तो जो कम क्रियाशील है, अब अकेला आदमी है तो वो तो कम ही क्रियाशील होगा, सीधी सी बात है, अकेला पड़ा रहेगा, अपने मजे करता रहेगा। तो जो कम क्रियाशील धातुएं होती है वो क्या होती है, मुक्त अवस्था में पाई जाती है, अकेले पड़े रहते हैं, ठीक है। अधिक क्रियाशील धातु है भाई, अभी एक्टिव ज़्यादा है, किसी से भी जाके रिएक्शन कर सकती है। अब भाई किसी से भी जाके रिएक्शन कर लेगी तो कुछ ना कुछ कॉन्सिक्वेंसेस तो हो सकते हैं इसके, कुछ ना कुछ दुष्परिणाम तो आ सकते हैं। इसीलिए ये कुछ धातुएं होती है जो कि संयुक्त अवस्था में पाई जाती है। अब आप कहेंगे कि संयुक्त अवस्था क्या होती है, तो देखो जो धातुएं या तो ऑक्साइड के रूप में, सल्फाइड के रूप में या कार्बोनेट के रूप में पाई जाती है, उन्हें अपन कहते हैं संयुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातुएं। और कुछ धातुएं होती है जो केवल मुक्त अवस्था में पाई जाती है, जो कम क्रियाशील होती है, उन्हें अपन कहते हैं मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातुएं। तो जो हाइड्रोजन के नीचे अपनी धातुएं आती हैं वो कौन सी है अपनी कम क्रियाशील, तो वो कैसे पाई जाएगी, अपनी मुक्त अवस्था में जो है वो पाई जाएगी। देखिए गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर, मरकरी, ये क्या है अपनी कम क्रियाशील धातुएं हैं। अपनी जो सिल्वर है और जो कॉपर है उसको अपन दोनों में ले सकते हैं, इसके में भी जो मुक्त अवस्था है उसमें भी और संयुक्त अवस्था है उसमें भी, ठीक है। देखिए इसके बाद संयुक्त अवस्था में जो अभिक्रियाशील अधिक है यानी कि ऊपर वाली धातु है, केदारनाथ का माली, तो कौन कौन सी, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ये सारी क्या है अपनी संयुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातुएं। आगे वाला कॉन्सेप्ट समझ में, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए खनिज किसे कहते हैं, प्राकृतिक रूप से उपस्थित तत्वों तथा यौगिकों को अपन क्या कहते हैं, खनिज कहते हैं। जैसे लोहा हो गया, एल्यूमिनियम हो गया। अब जो है इन खनिजों के अंदर कोई ना कोई धातु ऐसी होती है जो अधिक मात्रा में पाई जाती है, उसे अपन कहते हैं अयस्क। अब देखो भाई, अब आपको पता है कि जब अपन नीचे ज़मीन से कुछ चीज़ें निकालेंगे तो सीधी सी बात है डायरेक्ट अपन को बिल्कुल साफ सी चीज़ तो नहीं निकल के आएगी, उसमें बहुत सारे आ, मतलब कण भी होंगे, ऐसी बहुत सारी गंदगी भी होगी, कचरा भी होगा। तो वो जो अपनी इसके अंदर अयस्कों के साथ जो कचरा होता है, ऐसी गंदगी होती है, मिट्टी होती है, उसको अपन कहते हैं गैंग। क्या कहते हैं, गैंग। अब क्या किया जाता है इस गैंग से, यानी कि सारा एक मिश्रण है, गंदगी का भी, धातु का भी, इसका भी, तो इसमें से जो है धातु उसको प्राप्त किया जाता है। कई विधियों के द्वारा इन धातुओं को प्राप्त किया जाता है।
उसको अपन पढ़ेंगे तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हुए कि भाई सबसे अधिक अभिक्रियाशील जो धातुएं हैं उनको किस तरीके से प्राप्त किया जाता है, जो मध्यम क्रियाशील धातुएं हैं उन्हें कैसे प्राप्त किया जाता है, जो कम क्रियाशील धातुएं हैं उन्हें कैसे प्राप्त किया जाता है। ठीक है, आपसे जो है एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से पूछेगा इसमें से, तो जो है ये पूछ लेगा कि इस धातु को किस विधि के द्वारा जो है वो प्राप्त किया जाता है, तो आपको वो बताना पड़ेगा। तो जो अपनी सबसे कम क्रियाशील धातुएं होती हैं उनको जो है उनके ऑक्साइड को केवल गर्म कर लो, गर्म करके ही उनको अपन प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, अब जैसे मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं जो होती है, मध्यम कौन सी आएगी अपनी, हाइड्रोजन से जस्ट पहले जो आ रही है अपनी वो क्या है, मध्यम अभिक्रियाशील है, जैसे जिंक हो गया, आयरन हो गया, लेड हो गया, ये क्या है अपनी मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं हैं। इनको जो है दो विधि के द्वारा अपन अलग करते हैं, प्राप्त करते हैं। कैसे करते हैं तो देखिए, एक होती है अपनी भर्जन विधि और दूसरी होती है अपनी निस्तापन विधि। पहली कौन सी है, भर्जन विधि, और दूसरी है अपनी निस्तापन विधि। और जो अपनी सबसे अधिक क्रियाशील धातुएं होती है उनको अपन करते हैं प्राप्त विद्युत अपघटनी अभिक्रिया के द्वारा। ठीक है, इनको आराम से अपन डिटेल में समझेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आराम से जो है पढ़ते हुए चलेंगे। चलिए देखिए आगे आइए, ये है आपकी टेबल कि अयस्कों में जो अधिक अभिक्रियाशील धातुएं हैं उन्हें कैसे प्राप्त करते हैं, कम क्रियाशील जो धातु है उन्हें कैसे प्राप्त करते हैं, और जो है मध्यम अभिक्रियाशील धातुओं को किस तरीके से प्राप्त किया जाता है। देखिए इसमें सबसे पहले इसमें इधर लिखा हुआ है अयस्कों का सांद्रण कर लिया, फिर उच्च अभिक्रियाशील धातुएं, मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं और निम्न अभिक्रियाशील धातुएं। अब जो निम्न अभिक्रियाशील धातुएं हैं उसको सबसे पहले पढ़ेंगे। तो निम्न अभिक्रियाशील धातुएं कौन सी है अपनी, नीचे नीचे है अपनी कौन कौन सी है, कॉपर है, सिल्वर है, है कि नहीं भाई, अपना मरकरी है, गोल्ड है, प्लेटिनम है, ये सब क्या है अपनी निम्न अभिक्रियाशील धातुएं हैं। इनकी ये जो है इनको किस तरीके से, अब ये जो अयस्क है इनसे धातु अपन कैसे निकालते हैं, तो ये क्या है, जो निम्न अभिक्रियाशील धातुएं होती है ऑक्साइड के रूप में प्रेजेंट होती है मोस्टली। कैसे रूप में, ऑक्साइड के रूप में प्रेजेंट होती है। और कुछ धातुएं जो होती हैं ये निम्न अभिक्रियाशील वाली, वो कुछ होती है अपनी सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट। ठीक है भाई, अगर वो ऑक्साइड के रूप में प्रेजेंट है, अगर कोई भी धातु ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति, क्या? ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति। जैसे अपना हो गया CuO, ये क्या है? कॉपर ऑक्साइड है, है कि नहीं भाई? तो ये जो ऑक्साइड होते हैं इनको केवल क्या है, गर्म कर लेते हैं और गर्म करने पर ही धातु जो है वो अपन को प्राप्त हो जाती है। ठीक है, इन ऑक्साइड को अपन इसी तरीके से प्राप्त कर लेते हैं। अब अगर जैसे मान लो कि कोई भी अभिक्रियाशील धातु है वो सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट है, किसके रूप में? सल्फाइड के रूप में वो प्रेजेंट है, तो उसे किस विधि द्वारा? भर्जन विधि द्वारा। किस विधि द्वारा? भर्जन विधि द्वारा। अब आप कहेंगे कि भर्जन विधि क्या होती है? तो भर्जन विधि में जब कोई भी धातु है तो देखो सबसे पहले तो अगर कोई धातु सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट है, कोई धातु अगर सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट है तो क्या करते हैं, सल्फाइड से पहले उसको ऑक्साइड में बदलते हैं। किस में? सल्फाइड से पहले उसको ऑक्साइड फॉर्म में जो है अपन बदलते हैं। अब क्यों बदलते हैं? तो क्योंकि ऑक्साइडों से जो है, किससे? ऑक्साइडों से जो है धातुएं प्राप्त करना आसान होता है, इसीलिए जो है अगर कोई धातु सल्फाइड अयस्क के रूप में प्रेजेंट है तो अपन उसको सल्फाइड से पहले ऑक्साइड में बदलते हैं। ठीक है भाई, अब सल्फाइड से ऑक्साइड में कैसे बदलेंगे? तो इसको बदलते हैं अपन भर्जन विधि के द्वारा। किसके द्वारा? भर्जन विधि के द्वारा जो है वो बदला जाता है। अब आप कहेंगे भर्जन विधि क्या होती है? तो देखो भर्जन विधि होती है किसी भी धातु को ऑक्सीजन की उपस्थिति, किसकी उपस्थिति? ऑक्सीजन की उपस्थिति में तथा उच्च ताप पर, किस पे? ऑक्सीजन की उपस्थिति तथा उच्च ताप पर जब गर्म किया जाता है तो उस विधि को अपन कहते हैं भर्जन विधि। क्या कहते हैं? जब किसी धातु को ऑक्सीजन की उपस्थिति में उच्च ताप पे गर्म किया जाता है तो उसे अपन कहते हैं भर्जन विधि। एक विधि आपकी आगे आएगी जिसे अपन कहते हैं निस्तापन विधि। तो कार्बोनेट्स जो है धातु ऑक्साइड में परिवर्तित करने के लिए निस्तापन विधि का प्रयोग करते हैं। अब ये तो इधर क्या है? सल्फाइड। सल्फाइड से किस में परिवर्तित किया? ऑक्साइड में। अब मान लो कि कोई भी धातु जो है ऑक्साइड में परिवर्तित हो गई। अब ऑक्साइड से आसानी से जो है अपन क्या बना लेंगे, जो धातु है उसको प्राप्त कर लेंगे। क्योंकि जो ऑक्साइड फॉर्म में जब कोई धातु प्रेजेंट होती है तो उससे जो है वो धातु प्राप्त करना इजी होता है। इसीलिए अपन चाहे कोई धातु सल्फाइड फॉर्म में हो चाहे कार्बोनेट फॉर्म में हो, उसको पहले अपन किस में बदलते हैं, ऑक्साइड के रूप में जो है वो बदलते हैं। ठीक है भाई, आ गई चीज समझ में? देखिए अब आगे, अब जब अपन को भर्जन विधि के द्वारा अपन ने धातु प्राप्त कर ली, धातु अपन को मिल गई, तो इससे तो कौन सी धातुएं प्राप्त करते हैं अपन? निम्न अभिक्रियाशील धातुएं। इधर देखिए, ठीक है, इस तरीके से जो है निम्न अभिक्रियाशील धातुएं अपन प्राप्त कर लेते हैं। फिर अपन पढ़ेंगे मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं, जैसे अपना आयरन हो गया, जिंक हो गया, ये क्या है अपनी मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं हैं। अब आप कहेंगे कि मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं किस रूप में प्रेजेंट होती है? तो मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं अपनी या तो सल्फाइड अयस्क के रूप में या फिर कार्बोनेट अयस्क के रूप में जो है वो मिलती है। तो क्या किया जाता है, इन सल्फाइड अयस्क और कार्बोनेट अयस्क है उनको पहले अपन किसमें, धातु ऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं। देखो कार्बोनेट अयस्क और सल्फाइड अयस्क, अब जो कार्बोनेट अयस्क है उनको निस्तापन विधि द्वारा और सल्फाइड अयस्क है उनको भर्जन विधि द्वारा। निस्तापन विधि क्या होती है तो मैं इधर आपको बता देती हूँ कि निस्तापन विधि क्या होती है। देखो इधर, ये तो थी अपनी भर्जन विधि, ठीक है। निस्तापन में क्या किया जाता है कि जो कार्बोनेट अयस्क है, क्या है, जो कार्बोनेट अयस्क है, कार्बोनेट अयस्कों को जो है किसमें बदला जाता है, जब कार्बोनेट अयस्कों को ऑक्साइड अयस्कों में बदला जाता है तो उसे अपन कहते हैं निस्तापन विधि द्वारा धातुओं का निष्कर्षण। अब देखिए, आप कहेंगे कि भाई कार्बोनेट से ऑक्साइड में बदला, इसमें पर, मतलब डिफरेंस क्या है इन दोनों में? तो इसमें भर्जन विधि में ऑक्सीजन की उपस्थिति और उच्च ताप, इधर जो है ऑक्सीजन की उपस्थिति बिल्कुल न्यूनतम या फिर उसकी अनुपस्थिति में। तो आप ये लिख सकते हो कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, क्या कह सकते हैं अपन, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति या फिर बिल्कुल न्यूनतम मात्रा और बिल्कुल कम ताप पर, किस पे, कम ताप पर। तो ये विधि कौन सी होती है अपनी निस्तापन विधि। ऑक्सीजन की या तो अनुपस्थिति होगी या फिर बहुत कम, बहुत सीमित मात्रा होगी, उसमें जो है इन कार्बोनेट अयस्कों को ऑक्साइड अयस्कों में बदला जाता है। इस विधि को अपन क्या कहते हैं, निस्तापन विधि। ठीक है भाई, निस्तापन विधि। तो ये है इन दोनों में क्या डिफरेंस मेन कि भर्जन विधि में ऑक्सीजन की उपस्थिति, उच्च ताप, निस्तापन विधि में ऑक्सीजन की अनुपस्थिति और निम्न ताप। अब जब अपन कार्बोनेट अयस्कों को ऑक्साइड अयस्कों में परिवर्तित करते हैं तो भाई कौन सी गैस निकलती है, CO2 निकाल दो। ठीक है, अब जब सल्फाइड अयस्कों को ऑक्साइडों में बदलते हैं तो SO2 निकाल दो। एक चीज याद रखना है आपको, कार्बोनेट अयस्क दे रखा है तो CO2 निकाल दो और अगर सल्फाइड अयस्क दे रखा है तो SO2 निकाल दो। ठीक है, देखो आगे, कहाँ गया अपना, ये रहा। अब धातु ऑक्साइड में जब परिवर्तन हो गया तो अब धातु ऑक्साइड में जो अपने पास धातु ऑक्साइड आई उसका अपन क्या कर देंगे, अपचयन कर देंगे। अब इस अपचयन के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो कार्बन का जो है प्रयोग किया जाता है इन धातु ऑक्साइड जो है उसका अपचयन करने के लिए, यानी कि धातु में परिवर्तित करने के लिए कार्बन का अपचायक के रूप में प्रयोग किया जाता है। और फिर अपन को क्या है, धातु जो है वो प्राप्त हो जाती है। थर्ड अपन जो पढ़ने वाले हैं वो है अपनी उच्च अभिक्रियाशील धातु। कौन सी है उच्च अभिक्रियाशील, जो सबसे ऊपर आती है अपनी सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम वगैरह, ये क्या है अपनी उच्च अभिक्रियाशील। इसमें क्या किया जाता है, विद्युत अपघटनीय अभिक्रिया के द्वारा जो है उच्च अभिक्रियाशील धातुओं को प्राप्त किया जाता है। विद्युत अपघटनीय अभिक्रिया क्या होती है कि एक पात्र में विलयन लेते हैं, उसमें दो इलेक्ट्रोड्स लगाते हैं, कैथोड और एनोड। ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है पहले की क्लासेस में। कैथोड एनोड लगा देते हैं, उस जो अपना क्या है जो विलयन है वो किसका विलयन है, धातु का विलयन है। फिर ऐसे दो इलेक्ट्रोड्स जब लगा देंगे, एक एनोड होगी और एक कैथोड होगी। जो एनोड है उस पे क्या है, अशुद्धि, अशुद्ध धातु जो है उसकी होगी, और जो कैथोड है वो अपनी शुद्ध धातु की बनाएंगे अपन। अब जैसे ही इसमें विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो क्या है कि जो घुलनशील अशुद्धियां है वो विलयन में घुलती जाएगी, ठीक है। और जो अघुलनशील अशुद्धियां है वो एनोड के नीचे जमा होती जाती है, उसे अपन कहते हैं एनोड पंख, ठीक है। और जो कैथोड है वो अपनी शुद्ध धातु की है, तो शुद्ध धातु सारी उस कैथोड पे क्या है, कलेक्ट होती जाती है। और इस विद्युत अपघटनी अभिक्रिया के द्वारा जो अपनी उच्च अभिक्रियाशील धातुएं हैं उनको अपन प्राप्त करते हैं, ठीक है भाई। आ गई ये वाली चीज समझ में। अब जो अशुद्धि अपनी एनोड के नीचे आई उसको अपन कहते हैं एनोड पंख। क्या कहते हैं, एनोड पंख उसे कहा जाता है। आपके क्वेश्चन इसमें से किस तरीके से बनेंगे, आपका सबसे मेजर क्वेश्चन जो इसमें से बनता है वो बनता है कि भाई रिएक्शन दे दिया आपको, कोई कोई भी रिएक्शन देके जो है पूछ सकता है कि इससे बनने वाला उत्पाद क्या है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपके इसके अंदर से आएंगे, ठीक है। देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं। अयस्कों का समृद्धिकरण, गैंग बता ही दिया कि भाई इसके साथ जो धातु है, खनिज है, उसके साथ साथ बहुत सारी अशुद्धियाँ, गंदगियाँ जो होती है वो प्रेजेंट होती है, उसे अपन गैंग कहते हैं। तो इस गैंग को जो है अपन हटा देते हैं। भौतिक जो है प्रक्रियाएं, उनको उनकी भौतिक गुण और रासायनिक गुणों को पहचान के कुछ ऐसी रिएक्शंस करवा के जो है अपन क्या करते हैं, इन अशुद्धियों को, इन जो गंदगी है उनको अलग कर देते हैं। फिर उसके बाद जो है अपन धातुओं का निष्कर्षण करते हैं। कुछ धातुएं स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है, तो स्वतंत्र अवस्था में कौन सी, जो अपनी कम क्रियाशील धातुएं हैं, नीचे वाली हाइड्रोजन की, ठीक है। और कुछ जो है अपने यौगिकों के रूप में यानी कि संयुक्त अवस्था में पाई जाती है, या तो सल्फाइड अयस्कों के रूप में, ऑक्साइड के रूप में, या फिर जो है अपनी कार्बोनेट अयस्कों के रूप में। सक्रियता श्रेणी में नीचे की धातुएं जैसे कॉपर, गोल्ड, सिल्वर स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, ये मैंने आपको बता दिया क्योंकि ये कम क्रियाशील होती है तो ये लोनली पड़ी रहती है आराम से अकेले मस्त, ठीक है। सक्रियता श्रेणी में मध्यम धातुएं जैसे कि जिंक, आयरन, लेड, सल्फाइड व कार्बोनेट अयस्कों के रूप में पाई जाती है, ठीक है। सक्रियता श्रेणी के ऊपर की धातुएं अधिक अभिक्रियाशील होने के कारण कभी भी स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती, क्योंकि मान लो कि बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील है, अगर स्वतंत्र रूप से पाई जाने लगी तो कितने ज़्यादा दुष्परिणाम हो सकते हैं इसके, ठीक है। सक्रियता वर्ग में आने वाली धातुओं का निष्कर्षण अयस्कों से जो है अपन निम्न प्रकार करते हैं। तो सबसे पहले अपन लेते हैं कि निम्न अभिक्रियाशील जो धातुएं हैं यानी कि सबसे नीचे जो स्थित है उसको किस तरीके से अपन जो है वो उनका निष्कर्षण करते हैं। तो आपको पता है कि ये ऑक्साइड के रूप में प्रेजेंट होंगी। कैसे? ऑक्साइड के रूप में जो है वो प्रेजेंट होती है। अब ये जो धातु ऑक्साइड होते हैं उनको केवल गर्म करके ही अपन धातु को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो देखिए धातु ऑक्साइड को केवल गर्म कर लो और जो है इनको प्राप्त किया जा सकता है। इसका एक उदाहरण है सिनेबार, और ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ चुका है। सिनेबार किसका अयस्क है? तो जो अपना सिनेबार है वो मरकरी का अयस्क है। किसका? मरकरी यानी कि Hg का, ठीक है। तो जो अपना सिनेबार है वो मरकरी का अयस्क है, और ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि निम्न में से मरकरी का अयस्क कौन सा है। तो क्या है अपना सिनेबार। अब जो है वायु में सिनेबार को गर्म करेंगे, देखो HgS है, ये किसके रूप में प्रेजेंट है? सल्फाइड के रूप में। अब आपसे कहा था कि जो सल्फाइड है उनको पहले किस में अपन बदलते हैं? ऑक्साइड में बदलते हैं। अब किस विधि के द्वारा? भर्जन विधि के द्वारा। तो भर्जन विधि क्या होती है? अपनी वायु की उपस्थिति में उच्च ताप पर गर्म करना। तो ये जो सल्फाइड है इसके उसको ऑक्सीजन की उपस्थिति में दहन किया और ये क्या बन गया अपना? मर्क्यूरिक ऑक्साइड बन गया, ठीक है। अब ऑक्साइड बन गया, इस ऑक्साइड को गर्म करते हैं और कि, क्या प्राप्त कर लेते हैं अपन? धातु जो है वो प्राप्त हो जाती है। ये क्या है अपना? ऑक्साइड है मरकरी का, इसको गर्म किया और धातु जो है वो अपन को प्राप्त हो गई, ठीक है भाई। आ गई ये चीज समझ में। आप देखिए दूसरा उदाहरण जो कॉपर है, कॉपर भी अपनी क्या है, निम्न अभिक्रियाशील धातु है, सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट है। तो सल्फाइड से पहले किस में बदलो, ऑक्साइड में बदलो। तो देखो कॉपर सल्फाइड को किस में बदला, कॉपर ऑक्साइड में। अब ये जो कॉपर ऑक्साइड है इसको जो है किस में बदल लेंगे, धातु में जो है वो प्राप्त कर लेंगे। कैसे, गर्म करके जो है इस सल्फाइड को पहले तो अपने ऑक्साइड में बदला और फिर ऑक्साइड से जो है किस में बदला अपन ने, धातु में जो है वो बदला। ठीक है, आपसे यहाँ पे क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है, तो इसमें क्वेश्चन पहला तो आपका ये बनेगा कि मरकरी का अयस्क कौन सा है, तो ये याद रखना है सिनेबार। साथ के साथ आपसे ये पूछा जा सकता है कि निम्न में से कॉपर का जो है यौगिक कौन सा है, उसका कंपाउंड कौन सा है या फिर उसका ऑक्साइड कौन सा है। इस तरीके के क्वेश्चन आपके जो है एग्जाम में सीधे बन सकते हैं। ठीक है भाई, चलिए सक्रियता श्रेणी में मध्य स्थित धातुओं का निष्कर्षण तो किस किस विधि के द्वारा किया जाता है? मध्य में स्थित धातुओं का निष्कर्षण तो दो विधि बताई है, केवल वो याद रख लो। पहली है भर्जन और दूसरी है निस्तापन। ठीक है, भर्जन विधि में क्या करते हैं, सल्फाइड अयस्कों का, किसका, सल्फाइड अयस्कों का करते हैं, और निस्तापन विधि द्वारा कार्बोनेट अयस्कों का, इधर सल्फाइड अयस्कों का और इधर कार्बोनेट अयस्कों का। अब इसमें जो है सल्फाइड अयस्कों को किसकी उपस्थिति में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ठीक है, और उच्च ताप की प्रेजेंस में, किसके, ऑक्सीजन तथा उच्च ताप की प्रेजेंस में। ठीक है, और जो निस्तापन विधि है उसमें कार्बोनेट अयस्कों को जब ऑक्साइड अयस्कों में बदलेंगे तो कम या फिर सीमित मात्रा या फिर ऑक्सीजन होगी नहीं और न्यूनतम ताप पर, और न्यूनतम ताप या टेम्परेचर पे जो है वो गर्म किया जाता है। ये दो मेन डिफरेंस है इसमें। जब अपन सल्फाइड अयस्कों को ऑक्साइड में बदलते हैं तो इसमें जो है सी ओ एस सल्फाइड में एस ओ टू निकलती है और जो अपनी कार्बोनेट है उसमें सी ओ टू निकाल दो। ठीक है, ये मेन आपको याद रखना है इसमें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सल्फाइड अयस्कों को भर्जन विधि द्वारा, कार्बोनेट अयस्कों को निस्तापन विधि द्वारा, और ये दो लाइन ही इसमें इंपॉर्टेंट है अपनी। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। भर्जन सल्फाइड अयस्कों को अधिक वायु व अधिक ताप पर गर्म करते हैं, निस्तापन में कार्बोनेट अयस्कों को सीमित वायु तथा वायु की अनुपस्थिति में, या तो सीमित वायु या फिर वायु की अनुपस्थिति में और न्यून ताप पर जो है वो किया जाता है। ठीक है, आगे देखिए, उदाहरण लिया है जिंक का। जिंक को जो है भर्जन विधि द्वारा और निस्तापन विधि द्वारा जो है किसमें बदला गया है, ऑक्साइडों में। अगर जिंक जो है सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट है तो देखो ऑक्सीजन की उपस्थिति में और किसमें अधिक ताप पर जो है किसमें बदला, ऑक्साइड में परिवर्तित किया। अब इधर देखो ये क्या बना है, अपनी SO2 जो है वो निकाल दी। अब अगर ये कार्बोनेट के रूप में प्रेजेंट है, ठीक है, कार्बोनेट के रूप में किसके द्वारा, निस्तापन विधि के द्वारा, तो ऑक्सीजन इसमें होगी नहीं, तो इसकी अपन ने ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं की। और ये क्या है, न्यूनतम ताप पर जो है इसको परिवर्तित किया किसमें, धातु ऑक्साइड यानी कि जिंक ऑक्साइड में परिवर्तित किया। और इधर देखो CO2 निकाल दी, क्योंकि इधर क्या है अपना कार्बोनेट के रूप में। अब जब अपना ये आ जाता है, ऑक्साइड आ गया, जिंक ऑक्साइड आ गया, तो क्या करते हैं, अब इस ऑक्साइड को अपन परिवर्तित करते हैं किसमें, धातु में परिवर्तित करते हैं। धातु ऑक्साइड से धातु प्राप्त करने के लिए कार्बन अपचायक का प्रयोग करते हैं। ये मैंने चीज़ आपको पहले ही बता दी कि अपचायक के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, कार्बन का जो है वो प्रयोग किया जाता है। तो ये कार्बन क्या करेगा, अपचायक है तो इसका क्या कर देगा, अपचयन कर देगा। अब आपको पता है कि अपचयन में क्या होता है, जो अपचयन विधि होती है तो अपचयन विधि में ऑक्सीजन का निकलना, ऑक्सीजन तो क्या हो जाती है, निकल जाती है और हाइड्रोजन जो है वो जुड़ती है। तो आप देखो इसमें ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन को निकाल दो, किसकी प्रेजेंस में, कार्बन की प्रेजेंस में, तो ये ऑक्सीजन को अपने साथ ले जाएगा कौन, कार्बन, क्योंकि ये किसका काम कर रहा है, अपचायक का। अपचायक क्या होते हैं, जो सामने वाले का अपचयन कर दे। अपचयन का मतलब ऑक्सीजन निकलेगी तो इधर से जो है अपन ने ऑक्सीजन निकाल दी और क्या मिल गई अपन को, धातु। अब देखिए ये जो प्रक्रिया है इसमें कभी-कभी क्या है, किसका भी प्रयोग किया जाता है, विस्थापन प्रक्रिया का। अब आप कहेंगे कि विस्थापन प्रक्रिया क्या है, तो विस्थापन प्रक्रिया जल्दी से याद करो कि अधिक अभिक्रियाशील धातु कम क्रियाशील को विस्थापित कर देगी। तो जो Zn से ज़्यादा अभिक्रियाशील धातु है उसका विलयन लेके आओ तो वो इसको क्या कर देगी, इसको विस्थापित कर देगी। जैसे कि इधर देखो ये क्या है, मैग्नीज ऑक्साइड है, एल्यूमिनियम के साथ इसको मिक्स किया। अब ये जो एल्यूमिनियम है वो किसको विस्थापित कर देगा, इस मैंगनीज को जो है वो विस्थापित कर देगा और इसकी जगह आके बैठ जाएगा, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन गया उधर और मैंगनीज जो है अपन को अलग से प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए इसमें कह रहा है कि अधिक अभिक्रियाशील धातुएं हैं कुछ, उनका प्रयोग भी किया जाता है। किसके लिए किया जाता है, तो अपचायक के रूप में भी जो है अधिक अभिक्रियाशील धातुओं को जो है वो यूज में लिया जाता है। ठीक है भाई, आगे ये वाली चीज समझ में। चलिए थर्मिट अभिक्रिया, ऐसी अभिक्रिया का उपयोग रेल की पटरी तथा मशीनी पुर्जों की दरारों को जोड़ने के लिए किया जाता है और ये आपकी इंपॉर्टेंट है कि जो रेल की पटरी है, थर्मिट अभिक्रिया है, वो उसका उपयोग किसके लिए किया जाता है, तो रेल की पटरियों में जब दरारें आ जाती हैं तो उनको जोड़ने के लिए, मशीनी जो पुर्जे हैं उनको जोड़ने के लिए इस थर्मिट अभिक्रिया का उपयोग किया जाता है। अब इसके अंदर क्या होता है कि जो आयरन ऑक्साइड है उसकी अभिक्रिया करवाई जाती है एल्यूमिनियम के साथ और क्या बन जाता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन जाता है और जो अपना आयरन है वो जुड़ जाता है। ठीक है, तो इसमें कुछ याद नहीं रखना, बस इतना सा याद रखो कि रेल की पटरी और मशीनरी पुर्जे जो हैं उनको जोड़ने के लिए कौन सी अभिक्रिया का प्रयोग करते हैं, तो थर्मिट अभिक्रिया का प्रयोग किया जाता है। चलिए अब आते हैं अपन सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर यानी कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील जो धातुएं हैं उनका निष्कर्षण किस तरीके से किया जाता है। तो विद्युत अपघटन अभिक्रिया जो होती है उसके द्वारा अपन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु जैसे कि सोडियम हो गया अपना, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, इनका जो है अपना क्या है, धातुओं का निष्कर्षण किया जाता है। तो किस तरीके से किया जाता है, तो क्या करते हैं, जो ये सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है इनका क्लोराइड विलयन बनाते हैं। जैसे मान लो कि NaCl है, ठीक है, ये सोडियम का क्या है, क्लोराइड विलयन है। कैल्शियम का क्या ले लेंगे, जैसे कैल्शियम है, कैल्शियम का हो गया CaCl2, calcium chloride, इनका अपन क्लोराइड विलयन लेंगे और उसको जो है ऐसे इस तरीके से एक पात्र में भर देंगे। फिर क्या है, उस पर लगा देंगे एक कैथोड और एक एनोड। जो कैथोड है वो तो कैसी होगी, धातु वाली, कि इस पे तो अपन को आ जाए धातु, कौन सी, कैथोड। और जो अपनी एनोड होगी तो एनोड पर क्या है, जो क्लोरीन गैस है वो मुक्त होगी, क्योंकि अपने विलयन में क्लोरीन प्रेजेंट है ना भाई, क्योंकि अपन ने क्या किया है, धातु का क्लोराइड विलयन लिया है, तो क्लोरीन जो है किस पर मुक्त होगी, तो एनोड पर जो है ये क्लोरीन गैस मुक्त होती है। ठीक है भाई, आई चीज समझ में। फिर इसको जो है अपन एक विद्युत परिपथ से जो है वो जोड़ देते हैं। अब इसमें विद्युत धारा जब प्रवाहित करेंगे तो क्या होगा, विद्युत धारा प्रवाहित करने पे कि भाई कैथोड पे तो अपनी धातु जो है वो आती जाएगी, जैसे Na जो है अपनी किस पे आ गई, कैथोड पर आती जाएगी। जो कैथोड होती है वो अपनी नेगेटिव चार्ज होती है, कैसी, नेगेटिव चार्ज, और जो अपनी एनोड है वो कैसी होती है, पॉजिटिव चार्ज। तो अब जब नेगेटिव की साइड कौन सा चार्ज जाएगा, पॉजिटिव, तो यानी कि धातु अपनी कैथोड पर जाती जाएगी।
और जो एनोड है उस पे क्लोरीन यानी कि Cl माइनस जो है एनोड पर अपना जाता जाएगा। अब इसमें एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, तो एग्जाम में सीधा क्वेश्चन बनता है कि क्लोरीन गैस जो है विद्युत अपघटन अपचयन अभिक्रिया में जो क्लोरीन गैस है वो किस पर मुक्त होती है, तो इसका सीधा आंसर है एनोड पर। किस पे? एनोड पर जो है क्लोरीन गैस मुक्त होती है अपनी। ठीक है, क्लोरीन पे क्या है? नेगेटिव चार्ज। एनोड क्या है, कैसी है अपनी? Positively charge. नेगेटिव किस पे जाएगा? इस पॉजिटिव पे। और इस तरीके से अपने को जो धातु है वो प्राप्त हो जाती है। ठीक है भाई, आ गई चीज समझ में। चलिए देखिए इस तरीके से कैथोड पर क्या आ गई अपनी धातु और एनोड पर जो है क्लोरीन गैस जो है वो मुक्त हो जाती है। ये चीज है अपनी किसके लिए, जो अधिक अभिक्रियाशील धातुएं हैं उनके निष्कर्षण के लिए। आगे बढ़ते हैं कि भाई अपन धातुओं का निष्कर्षण तो कर लिया, लेकिन अब इनका परिष्करण करना भी तो ज़रूरी है कि इनको एकदम शुद्ध फॉर्म में लाना भी तो ज़रूरी है कि कुछ गंदगी है उसको हटाओ, कि भाई जो उसमें सूटेबल नहीं है चीज़ उसको बाहर निकालो। जैसे अपन गेहूं ले आते हैं, गेहूं को बीन के उसमें से ढूंढ वूंढ जो होती है उनको निकाल देते हैं, सरसों में उसमें मिक्स होती है उसको निकाल देते हैं, उसको साफ करते हैं। इसी तरीके से जो अपनी जितनी भी गंदगी है इसको पूर्ण तरीके से हटा के शुद्ध धातुओं को प्राप्त करना ही क्या कहलाता है, धातुओं का परिष्करण। किस विधि द्वारा? अपघटनीय परिष्करण विधि के द्वारा जो है इसको अपन प्राप्त करते हैं। तो इसमें क्या किया जाता है कि वही जैसे विद्युत अपघटन विधि तो आपको पता ही है कि देखो क्या किया जाता है, कैथोड ली, एनोड ली। जो ये एनोड होती है वो अपनी अशुद्ध धातु की होती है। एनोड क्या है अपनी अशुद्ध वाली है, अशुद्ध धातु की कौन है, एनोड। ठीक है, और जो कैथोड है वो अपन बनाते हैं शुद्ध धातु के लिए। शुद्ध धातु के लिए कौन सी इलेक्ट्रोड लेते हैं अपन, ये लेते हैं अपन कौन सी, कैथोड। अब देखिए जो गंदगी है वो इस एनोड के नीचे जमा हो जाती है, उसे अपन कहते हैं एनोड पंख। क्या कहा जाता है उस गंदगी को? एनोड पंख कहा जाता है। अब इसमें जब विद्युत धारा अपन प्रवाहित करते हैं तो विद्युत धारा प्रवाहित करने पे बार-बार जो है इस विलयन में वो विलयन घुलता जाएगा, तो शुद्ध धातु तो इस पे आती जाएगी और जो अशुद्ध धातु है वो कौन सी बनाई है अपनी, एनोड वाली, तो जो गंदगी है वो नीचे जमा होती जाएगी। जैसे मान लो कि अपन ने कॉपर का विलयन लिया, ठीक है, तो कॉपर जो है किस पे आती जाएगी, इस कैथोड पर जो है वो जमा होती जाएगी। इसको अपन बोलते हैं विद्युत अपघटनी परिष्करण। ठीक है, देखिए इधर C U Z N S N nickel silver gold जैसी धातुएं जो है उनका परिष्करण किया जाता है। अशुद्ध धातु को एनोड, शुद्ध धातु की पतली परत को कैथोड बनाया जाता है। धातु का लवण विलयन को अपघटक की तरह जो है अपन काम में लेते हैं। इस तरीके से जो है अपन बनाते हैं। देखो कॉपर का लिया है विलयन, ये क्या है कैथोड, ये क्या है एनोड। कैथोड पर क्या गई, शुद्ध धातु गई, और ये जो एनोड है इसको अपन ने बनाया अशुद्ध धातु वाला। तो इससे जो है इसमें विलयन में क्या आते जाएंगे, आयंस, और शुद्ध आयंस इस पे जाके कॉपर के रूप में शुद्ध आयंस इस पे कैथोड पे जमा होते जाएंगे। गंदगी जो कि इस विलयन में घुल नहीं सकती। अब आपने देखा होगा कि जो चीज़ पानी में भारी होती है, घुलती नहीं है, तो वो तलवे पे जाके बैठ जाती है। तो ये गंदगी भी इस एनोड के नीचे जाके बैठ जाती है, इसे अपन कहते हैं एनोड पंख, ठीक है। और इस विधि के द्वारा जो है अपन शुद्ध धातु उसको प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। कौन कौन सी धातुओं के लिए ये विधि अपनाई जाती है, तो जैसे अपने कॉपर हो गया, गोल्ड हो गया, जिंक हो गया, टिन हो गया, इनके लिए अपन ये वाली विधि काम में लेते हैं। चलिए देखिए संक्षारण क्या होता है, तो जब कोई भी धातु है वो जब खराब हो जाती है, जैसे कि कोई सब्जी है, आपने ऑयल वॉयल में बनाई सब्जियां, इसको आप क्या रख दो, खुले में रख दो शाम तक, या गर्मियों के टाइम पे क्या होता है कि बहुत जल्दी ये ख़राब हो जाती है। जैसे लोहा है, बहुत सालों में क्या है जंग खाने लग जाता है। चांदी है, चांदी क्या करती है, बहुत साल में जब आप उसको ऐसे खुला छोड़ देते हैं तो वो क्या होने लग जाती है, काली होने लग जाती है। आपने देखा होगा कि आपकी मम्मी वगैरह जो है, जो चांदी के ये ऑर्नामेंट्स होते हैं, सोने चांदी, उनको कॉटन में पैक करके रखती है। कॉटन के अंदर, रुई के अंदर रखेगी, फिर डब्बे में या फिर एयर टाइट डब्बे में रखेगी। ऐसा क्यों है? तो जो ये अपनी सिल्वर में क्या, सिल्वर क्या करती है, जो अपनी वायु के अंदर सल्फर प्रेजेंट है उससे क्या कर लेती है, रिएक्शन कर लेती है। तो सल्फर जब गैस है उसके साथ ये जब रिएक्शन कर लेती है तो इससे चांदी क्या हो जाती है, काली हो जाती है। और इसी को अपन क्या कहते हैं, संक्षारण। जैसे लोहा है, लोहे पे जंग वंग लग जाता है तो ये क्या हो गया, संक्षारण हो गया। अपनी जो सब्जियां है ख़राब हो जाती है, इनको अपन फ्रिज में नहीं रखते, कम टेम्परेचर पे नहीं रखते तो ये ख़राब हो जाती है। इसको सबको अपन क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। कोई धातु किसी अम्ल या आर्द्रता के संपर्क में आती है तो उस धातु का क्या होने लग जाता है, क्षय हो जाता है, उसे अपन कहते हैं संक्षारण। खुली वायु में जो सिल्वर है वो काली हो जाती है क्योंकि सिल्वर वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया करके सिल्वर सल्फाइड जो है वो बनाती है। इसी वजह से जो अपनी चांदी है वो क्या हो जाती है, काली हो जाती है। इसीलिए मम्मी लोग क्या करते हैं, कॉटन के अंदर इस सिल्वर को जो है, ये अपने सिल्वर के चांदी के जो ऑर्नामेंट्स होते हैं, जेवर होते हैं, इनको रखते हैं, ठीक है।
आगे चलते हैं। कॉपर वायु में हरे रंग की परत चढ़ जाती है तांबे के ऊपर, क्योंकि कॉपर वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया कर हरा पदार्थ कॉपर कार्बोनेट बनाता है। ठीक है, कॉपर कार्बोनेट बना लेगा, इसी वजह से जो है ये कॉपर जो है उस पर हरा रंग आ जाता है। और ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है, कि कॉपर का हरा हो जाना वायु की उपस्थिति में कि, तो ये क्या बनाता है, कॉपर जब हरा हो जाता है तो ये किसका निर्माण करता है, तो किसका निर्माण करता है, कॉपर कार्बोनेट का निर्माण करता है। ठीक है, ये आपका एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है सीधे। चलिए, संक्षारण से बचाव के उपाय, तो देखो क्या किया जाता है, सबसे पहले तो उसके लिए पेंट जो है वो कर देते हैं, जैसे लोहा है उस पर पेंट कर दिया, तो ये सब क्या है, संक्षारण के बचाव के उपाय हैं। क्रोमियम का लेप कर देते हैं, पेंट तेल या ग्रीस लगाकर, या एनोडीकरण कर देते हैं, यशद लेपन कर देते हैं कि लोहे को जंग से जब बचाने के लिए उस पर जिंक की जो है पतली परत चढ़ाना यशद लेपन कहलाता है। लोहे के ऊपर, किसके ऊपर, लोहे के ऊपर किसकी परत, जिंक की परत जब चढ़ाई जाती है तो उसे अपन कहते हैं यशद लेपन। अगर आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि संक्षारण से बचाव के लिए निम्न प्रयुक्त विधि कौन सी है, अगर इनमें से तीन के नाम दे दे तो तीनों ही राइट है। ठीक है, अगर एक दे तो एक पे लगा के आ जाना, यशद लेपन, एनोडीकरण हो गया, या फिर उस पर पेंट करके ग्रीस लगा के जो है उस धातु को क्या संक्षारित होने से अपन बचा सकते हैं। चलिए, शुद्ध लोहा जो है अत्यंत नरम होता है, उसे कठोर बनाने के लिए लोहे में कार्बन मिलाया जाता है। कितना परसेंट, 0.05%। ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। स्टेनलेस जो स्टील है, इस्पात, इसका क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में कि स्टेनलेस स्टील जो है इसका निर्माण किससे किया जाता है, तो आपको क्या याद रखना है, फेनिक्रो। क्या याद रखना है, फेनिक्रो। तो फे से क्या बन गया अपना, आयरन, ठीक है, एफई, नी से क्या बन गया, निकल, और क्रो से बन गया क्रोमियम। ये आपको याद रखना है किसमें, स्टीललेस स्टील में या फिर इस्पात जो है इसमें कौन सी कौन सी धातुएं आएगी, तो ये आ गई अपनी फेनिक्रो, आयरन, निकल और ये अपनी क्रोमियम। ठीक है, इसको याद रखिएगा। इसके बाद देखिए कि मिश्र धातुएं क्या होती है, तो देखो मिश्र धातुएं होती है जब दो या दो से अधिक धातुओं का जो मिश्रण बनाया जाता है, समांगी मिश्रण, उसे अपन बोलते हैं मिश्र धातुएं।
दो धातुएं ले ली या इससे दो से ज्यादा धातुएं ले ली तो उसे अपन कहते हैं मिश्र धातु। ठीक है, मिश्र धातु में जो है कोई एक धातु मरकरी हो तो उसे अपन अमलगम कहते हैं। अगर मान लो कि जैसे दो धातु है, जैसे लोहा ले लो, लोहे के साथ अगर मरकरी है तो उस धातु को क्या बोलेंगे अपन? अमलगम कहेंगे। ठीक है, इधर आपकी कुछ मिश्र धातुएं हैं और ये तीनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं बहुत बार, तो ये तीनों ही जो है आपके इंपॉर्टेंट है, तीनों ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बहुत बार आ चुके हैं। अब इसकी ट्रिक याद करो, ट्रिक ऐसी बताऊंगी कि जन्म नहीं भूलोगे इन मिश्र धातुओं को। देखो पहली ट्रिक आपको क्या याद रखनी है? पिताजी। क्या याद रखनी है? पिताजी। तो पी से क्या बन गया अपना? पीतल। तो पीतल जो मिश्र धातु है वो किस किस से बनी है? तांबे से और जिंक से। तांबा और जिंक मिलके जो क्या बनाते हैं, ये अपनी बनाते हैं पिंक पीतल। ठीक है, क्या बनाते हैं? पीतल बनाते हैं। पीतल धातु मिश्र धातु किस किस से बनी है? ताजी यानी कि तांबा और जिंक से। ठीक है, दूसरी ट्रिक देखिए, ये तो अपनी हुई पहली ट्रिक। दूसरी ट्रिक आती है अपनी कांता आंटी। कौन सी? कांता आंटी। तो देखो का से क्या बन गया अपना? कासा। क्या बन गया? कासा। तो जो कासा मिश्र धातु है वो किस किस से बनी है? तांबे से, त से बन गया अपना तांबा और टी से बन गया टिन। ठीक है, तो तांबा और टिन मिलके बनाते हैं अपनी कासा मिश्र धातु। देखो तांबा और टिन मिलके बनाते हैं अपनी कासा मिश्र धातु। थर्ड अपनी है सोल्डर। तो सोल्डर के लिए क्या ट्रिक याद रखनी है आपको? सोसाइटी। क्या? सोसाइटी। ये है आपकी तीसरी ट्रिक, सोसाइटी। तो सो से बना अपना सोल्डर, क्या बना? सोल्डर। सा से बना अपना सीसा, ठीक है, और टी से बना अपना टिन। क्या बना? टी से बना अपना टिन। तो जो सोल्डर मिश्र धातु है वह किस किस से मिलके बनी है? सीसा और टिन से मिलके जो है अपनी सोल्डर मिश्र धातु बनी है। अब ये जो मिश्र धातु है कौन सी? सोल्डर। इसका गलनांक क्या होता है? बहुत कम होता है, इसीलिए इसका उपयोग विद्युत धारों की तारों की जो परस्पर वेल्डिंग है उसके लिए किया जाता है। और ये लाइन आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और ये एग्जाम में पूछी गई है, ठीक है, आई है ये एग्जाम में पहले। आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चंस यहाँ पे बताए गए हैं कि जो ज़्यादातर एग्जाम्स में पहले आ चुके हैं। किस किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस टॉपिक से बनेंगे वो सारे मैंने आपको बता दिए इधर, ठीक है भाई। चलिए, शुद्ध सोने को अपन चॉइस कैरेट सोना जो है वो कहते कहते नहीं है बातों बातों में, कि ये तो आम, जैसे अपन आम लेने जाते हैं कि भाई चौबीस कैरेट शुद्ध बिल्कुल एकदम देसी आम है, ऐसे कहते हैं। तो यानी कि शुद्ध सोना जो होता है वो चौबीस कैरेट होता है। लेकिन ये जो शुद्ध सोना होता है वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा नरम होता है। कैसा? बहुत ज़्यादा नरम। इसीलिए जो है इससे अपने ये जेवर बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ऑर्नामेंट्स बनाना पॉसिबल नहीं है। इसीलिए क्या किया जाता है कि 22 कैरेट सोने का उपयोग जो है वो किया जाता है। कितने सोने का? जेवर बनाने के लिए 22 कैरेट सोने का उपयोग जो है वो किया जाता है। 22 कैरेट सोने में 22 भाग जो है शुद्ध सोने का, दो भाग जो है किसका, तांबा या फिर चांदी जो है उसके अंदर मिलाई जाती है। तो ये हुआ भैया आज का अपना टॉपिक कंप्लीट। क्या पढ़ा अपन ने? धातुओं का निष्कर्षण। सबसे पहले सक्रियता श्रेणी। सक्रियता श्रेणी जल्दी से याद करो। केदारनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, कौन होगा आगे आएगा। ये हो गई अपनी सक्रियता श्रेणी। ऊपर जो है सबसे अधिक अभिक्रियाशील, बीच में जो है मध्यम अभिक्रियाशील, सबसे नीचे सबसे कम क्रियाशील धातु है। कौन कौन सी? सोना, चांदी, कॉपर हो गया, प्लेटिनम हो गया, और साथ में अपनी आ गई कि कौन होगा आगे आएगा, सोना, चांदी, कॉपर, ये है अपनी सबसे कम क्रियाशील धातुएं, ठीक है। उसके बाद अपन ने क्या पढ़ा कि इन धातु का निष्कर्षण जो है किस तरीके से किया जाता है। तो निम्न अभिक्रियाशील धातुएं जो होती है, अगर ये ऑक्साइड के रूप में प्रेजेंट है तो इन्हें क्या है, केवल गर्म कर लो, गर्म करने पर ही इनको धातु को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन अगर सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट है तो क्या किया जाता है, सल्फाइड के रूप में प्रेजेंट धातु को पहले ऑक्साइड में बदला जाता है। कैसे बदला जाता है? भर्जन विधि, ऑक्सीजन की उपस्थिति और उच्च ताप। भर्जन विधि के द्वारा ऑक्साइड में बदलेंगे, फिर ऑक्साइड से धातुओं में बदल लेंगे, ठीक है। फिर अपन ने देखा कि मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं हैं, उनको दो विधि द्वारा, या तो भर्जन विधि द्वारा या निस्तापन विधि द्वारा। अगर सल्फाइड अयस्क है तो उसको भर्जन विधि, ऑक्सीजन की उपस्थिति और उच्च ताप। अगर अपना कार्बोनेट अयस्क है तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति और निम्न ताप पर जो है कार्बोनेट अयस्कों को ऑक्साइड अयस्कों में बदला जाता है। अब जब ये अपने ऑक्साइड अयस्क अपन को प्राप्त हो गए तो इनको किस अपचायक, कार्बन अपचायक की उपस्थिति में जो है वो धातु प्राप्त की जाती है। तो अपचायक के रूप में किसका प्रयोग किया, कार्बन का, ठीक है भाई। फिर उसके बाद क्या देखा कि अधिक अभिक्रियाशील जो धातुएं हैं उनको विद्युत अपघटन के द्वारा जो है वो अपन ने प्राप्त किया। किस तरीके से, जो कैथोड है और एनोड है, दो इलेक्ट्रोड ली तो कैथोड पर तो क्या आ गई अपनी धातु आ गई, और जो एनोड है उस पर कौन सी गैस मुक्त होती है, क्लोरीन गैस जो है वो मुक्त होती है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि धातुओं को जो है कैसे परिष्कृत किया जाता है, उनको स्वच्छ कैसे बनाया जाता है।
तो इसमें अपघरण अपघटन अभिक्रिया जो है अपन काम में लेते हैं। क्या किया जाता है, तो जो है उस धातु का विलयन बनाते हैं और शुद्ध धातु के रूप में तो अपन लेते हैं कैथोड, अशुद्ध धातु की जो इलेक्ट्रोड होती है वो होती है एनोड। तो गंदगी जो है उसके एनोड के नीचे जमा हो जाती है, उसे अपन कहते हैं एनोड और एनोड पंख, और जो है सारी अपनी शुद्ध धातु है वो अपनी कैथोड पर आती जाती है। ठीक है भाई, ये होती है अपनी के धातुओं का जो परिष्करण है वो किस तरीके से किया जाता है। उसके बाद देखा मिश्र धातु है, तो मिश्र धातु में कौन कौन सी देखी, पहली है अपनी पीतल। क्या याद रखना है, पिताजी। तो पीतल में पीतल किस किस से बना है, ता और जी, यानी कि तांबा और जिंक से। दूसरी ट्रिक क्या थी, कांता आंटी। तो कांसा मिश्र धातु जो है किस किस से बना है, कांता आंटी, तो तांबा और टिन से। तीसरी ट्रिक क्या थी आपकी, सोसाइटी। तो सोसाइटी जो है सोल्डर मिश्र धातु किससे बनी है, सीसे से और टिन से मिलके जो है अपनी सोल्डर मिश्र धातु बनी है, जिसका उपयोग किसमें, वेल्डिंग तारों को जोड़ने के लिए जो है सोल्डर मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद कुछ एक आधे स्पेशल पॉइंट अपन ने देखे कि जो शुद्ध सोना होता है वो कितना होता है, चौबीस कैरेट होता है, लेकिन इससे अपन आभूषण नहीं बना सकते, इसलिए 22 कैरेट सोने के लिए जो है आभूषण बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, जिसमें से 22 भाग किसका होता है, 22 भाग होता है सोने का, दो भाग होता है अपना चांदी का या फिर तांबे का। ठीक है भाई, इसी के साथ मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।